SIM यानी कि Subscriber Identity Module, नाम से ही पता चलता है कि ये एक तरह का डिजिटल I D card है जिसका यूज़ करके आपका मोबाइल, टैबलेट और दूसरे cellular devices mobile networking services से कनेक्ट होते हैं। हर SIM card पे एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन टोकन स्टोर होता है जिसका यूज़ करके ही टेलीकॉम के नेटवर्क पे उसका ऑथेंटिकेशन होता है। पिछले कुछ समय से eSIM का चलन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिसे लोग इलेक्ट्रॉनिक SIM भी कहते हैं। बट एक्चुअली में eSIM का फुल फॉर्म होता है embedded SIM. फिजिकल SIM जो कि ट्रेडिशनली हम लोग पहले से यूज़ कर रहे हैं और eSIM, दोनों में क्या डिफरेंस होता है? फिजिकल SIM क्या है कि वो प्लास्टिक का होता है और उसके ऊपर आई सी बोर्ड लगा होता है। अब मान लीजिए कि हमें नया SIM लेना है तो हमें क्या करना होता है, जिस भी टेलीकॉम ऑपरेटर का हम लोग SIM लेते हैं उनके ऑफिस जाते हैं, जैसे जियो हो गया, वोडाफोन हो गया, उसके ऑफिस जाएंगे, वहाँ से हम लोग SIM लेते हैं जो कि वो मैन्युफैक्चर करके रखते हैं। उस SIM को हम अपने डिवाइस में लगाते हैं और यूज़ करते हैं। eSIM में क्या होता है कि eSIM डिवाइस के साथ बना हुआ आता है। अब सवाल ये उठता है कि ये जो eSIM है ये तो फ़ोन के साथ बना हुआ आ रहा है, तो इसमें कौन सा मोबाइल नेटवर्क है जो कि यूज़ होगा? eSIM क्या होता है, फिजिकल SIM का डिजिटल वर्जन होता है। तो आप जिस भी कंपनी का eSIM यूज़ करना चाहते हैं आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। इसका कुछ इंस्टॉलेशन प्रोसेस भी होता है जो कि डिवाइस टू डिवाइस डिफर करता है। इसमें एक बात ध्यान देने वाली और भी है, सारे डिवाइसेस जो बनते हैं सब में eSIM अवेलेबल नहीं होता है। तो अगर आप eSIM को यूज़ करना चाहते हैं तो आप खरीदने टाइम ज़रूर देखिए कि आपका जो डिवाइस है उसमें eSIM सपोर्ट करता है कि नहीं करता है। अब हम लोग eSIM के एडवांटेजेस को देखते हैं। eSIM का सबसे बड़ा एडवांटेज होता है सिक्योरिटी। जो नॉर्मल फिजिकल SIM होता है उसको क्लोन करना आसान होता है और जो eSIM होता है उसको क्लोन करना कंपैरेटिवली डिफिकल्ट होता है। इससे क्या है कि ये हमें फ्रॉड से बचा देता है। उसके अलावा क्या है कि कभी भी अगर कोई भी डिवाइस चोरी होता है तो चोर सबसे पहले क्या करता है, उसमें से SIM निकाल के फेंक देता है। eSIM में वो ऐसा नहीं कर पाता है। तो इसमें क्या है कि आपको डिवाइस ट्रैक करने का ज़्यादा टाइम मिल जाता है। इसमें दूसरा एडवांटेज होता है स्मॉलर साइज। अब चूंकि eSIM का साइज बहुत छोटा होता है तो वो कम स्पेस लेता है। अब मान लीजिए कि सेम साइज का डिवाइस है, उसमें एक फिजिकल SIM है, एक eSIM है। अब चूंकि eSIM में जगह कम ले रहा है तो जो दूसरे डिवाइस कंपोनेंट है उसकी जगह बढ़ाई जा सकती है। अब मान लीजिए कि बैटरी का साइज बढ़ जाए तो वो जो डिवाइस है वो ज़्यादा देर सपोर्ट करेगा, तो ये इसका एडवांटेज हो जाता है। इसमें थर्ड पॉइंट है वाटर रेसिस्टेंट। अब क्योंकि eSIM में SIM को निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है तो मैन्युफैक्चर क्या है, डिवाइस को और भी बेहतर वाटर रेसिस्टेंट बना पाते हैं। इसका फोर्थ एडवांटेज ये है कि आपको नेटवर्क स्विच करना काफ़ी आसान होता है और आपको स्टोर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसका पांचवा एडवांटेज ये है कि ये एनवायरनमेंट के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। क्योंकि फिजिकल SIM प्लास्टिक का बना होता है तो जितना कम फिजिकल SIM यूज़ होगा उतना कम इन्वायरमेंटल वेस्ट होगा, तो जितना ज़्यादा eSIM यूज़ होगा उतना ही एनवायरनमेंट के लिए अच्छा होगा। eSIM के क्या क्या डिसएडवांटेज होते हैं? इसमें क्या है कि फ़ोन को स्विच करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है।
Physical SIM की अगर हम लोग बात करते हैं तो उसमें क्या है कि एक फ़ोन से SIM हम लोग निकाल के दूसरे फ़ोन में डाल के डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। eSIM में क्या होता है कि SIM तो फ़ोन के साथ होता है। eSIM में आपको नेटवर्क की प्रोफाइल इंस्टॉल करनी होती है, इसलिए इसमें थोड़ा ज़्यादा एफर्ट लगता है। eSIM का जो दूसरा डिसएडवांटेज है वो ये है कि ये सिर्फ प्रीमियम डिवाइसेस में अवेलेबल है। बहुत सारी ऐसी कंपनी आपको मिलेंगी जिसके टॉप मॉडल में आपको eSIM मिल जाएगा, लेकिन लोअर मॉडल में नहीं मिलेगा। इसलिए eSIM अभी उतना कॉमन नहीं हुआ है, बट आने वाले समय में धीरे धीरे वो भी कॉमन हो जाएगा। इसमें एक बात तो क्लियर है कि eSIM फ्यूचर है। तो अगर आप ओल्ड फ़ोन यूज़ कर रहे हैं जिसमें आप फिजिकल SIM यूज़ कर रहे हैं तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं क्योंकि फिजिकल SIM अभी रहेगा। लेकिन अगर आप न्यू फ़ोन की तरफ जा रहे हैं तो आप eSIM को देख सकते हैं और eSIM वाले फ़ोन ही ले सकते हैं। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा। आपके कोई सवाल और सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर डाल दीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और बेल आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इंपॉर्टेंट और इंफॉर्मेटिव वीडियोस हम लोग बनाते रहते हैं। धन्यवाद।